हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है, सामाजिक विज्ञान के 500 गेस objective प्रश्न हम आपको करवा रहे हैं और ये जो 500 गेस objective प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 में 100% लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। और जो भी बच्चे इस 500 गेस objective प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, उन्हें 2021 बोर्ड एग्जाम में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आने वाली है और उनसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। और ये है वीडियो का Part 3. अगर पार्ट 1 और पार्ट 2 आप नहीं देखें तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में 50 गेस objective प्रश्न हम आपको बताएंगे। और गेस objective प्रश्न का क्लास कब चलता है तो रोज रात 8 बजे चलता है, तो 8 बजे आप लोग हमसे जरूर जुड़िएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे भी दबा लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है। ए ऑप्शन है निगम अध्यक्ष, बी ऑप्शन है महापौर, सी ऑप्शन है जिला अध्यक्ष, डी ऑप्शन है मुख्यमंत्री। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है, तो महापौर कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और महापौर का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, तो 5 वर्षों का होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है। ए ऑप्शन है बिहार में, बी ऑप्शन है असम में, सी ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में, डी ऑप्शन है गुजरात में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है, तो ये गुजरात में स्थित है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि गिरमिटिया किसे कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गिरमिटिया किसे कहा जाता है। ए ऑप्शन है रोगियों को, बी ऑप्शन है अंग्रेजों को, सी ऑप्शन है अनुबंधित मजदूरों को, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गिरमिटिया किसे कहा जाता है, तो अनुबंधित मजदूर को गिरमिटिया कहा जाता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 गेस objective प्रश्न है और ये जो 50 गेस objective प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न, चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि एक उत्तम ईंधन कौन सा है। इसमें से आपको बताना है कि एक उत्तम ईंधन कौन सा है। ए ऑप्शन है कोयला, बी ऑप्शन है लकड़ी, सी ऑप्शन है पेट्रोलियम, डी ऑप्शन है एलपीजी। तो इसमें से आपको बताना है कि एक उत्तम ईंधन कौन सा है, तो एलपीजी एक उत्तम ईंधन है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो लिक्विड फायर्ड पेट्रोलियम गैस होता है, तो इसे भी आपको साथ में याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, पांच नंबर।
पाँच नंबर प्रश्न है कि भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है पाँच नंबर कि भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था है। ए ऑप्शन है एक दलीय, बी ऑप्शन है द्विदलीय, सी ऑप्शन है त्रिदलीय, डी ऑप्शन है बहुदलीय। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था है, तो बहुदलीय व्यवस्था है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि जल दिवस कब मनाया जाता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जल दिवस कब मनाया जाता है। ए ऑप्शन है 20 मार्च को, बी ऑप्शन है 22 मार्च को, सी ऑप्शन है 20 अप्रैल को, डी ऑप्शन है 23 अप्रैल को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जल दिवस कब मनाया जाता है, तो जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि गुटेनबर्ग ने सबसे पहले किस पुस्तक की छपाई की। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है सात नंबर कि गुटेनबर्ग ने सबसे पहले किस पुस्तक की छपाई की। ए ऑप्शन है कुरान, बी ऑप्शन है गीता, सी ऑप्शन है रामायण, डी ऑप्शन है यहाँ पे बाइबल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गुटेनबर्ग ने सबसे पहले किस पुस्तक की छपाई की, तो बाइबल की छपाई की, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि मॉल उपलब्ध कराती है वस्तुओं को। ए ऑप्शन है अलग अलग स्थानों पर, बी ऑप्शन है कुछ वस्तुएँ, सी ऑप्शन है एक स्थान पर, डी ऑप्शन है चुनी हुई वस्तुएँ। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मॉल उपलब्ध कराती है वस्तुओं को, तो ये एक स्थान पर उपलब्ध कराती है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पचास गेस objective प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित किया गया। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है नौ नंबर भी कि भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित किया गया। ए ऑप्शन है कोलकाता में, बी ऑप्शन है दिल्ली में, सी ऑप्शन है मुंबई में, डी ऑप्शन है पटना में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित किया गया, तो कोलकाता में किया गया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि साख का अर्थ क्या होता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि साख का क्या अर्थ होता है। ए ऑप्शन है विश्वास, बी ऑप्शन है ऋण लौटाने की क्षमता, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि साख का क्या अर्थ होता है, तो विश्वास भी होता है और ऋण लौटाने की क्षमता भी होता है, यानी यहाँ पे दोनों होता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर।
ग्यारह नंबर प्रश्न है कि 1905 में बंगाल का विभाजन किसने किया? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि 1905 में बंगाल का विभाजन किसने किया? ए ऑप्शन है लिटन ने, बी ऑप्शन है रिपन ने, सी ऑप्शन है कर्जन ने, डी ऑप्शन है इरविन ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि 1905 में बंगाल का विभाजन किसने किया, तो लॉर्ड कर्जन ने किया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि कांडला पतन किस राज्य में स्थित है? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कांडला पतन किस राज्य में स्थित है। ए ऑप्शन है बिहार में, बी ऑप्शन है गुजरात में, सी ऑप्शन है कोलकाता में, डी ऑप्शन है गोवा में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कांडला पतन किस राज्य में स्थित है, तो ये गुजरात में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि डब्ल्यूटीओ का विस्तृत रूप है। यहाँ पे आपको डब्ल्यूटीओ का विस्तृत रूप बताना है। तो डब्ल्यूटीओ का विस्तृत रूप क्या होता है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। डब्ल्यूटीओ का विस्तृत रूप क्या होता है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होता है। और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को हुआ था। और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है, तो जनेवा में है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है चौदह नंबर भी कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे। ए ऑप्शन है अंबेडकर, बी ऑप्शन है कांसीराम, सी ऑप्शन है मायावती, डी ऑप्शन है रामविलास पासवान। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे, तो कांसीराम थे। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर होती है। ए ऑप्शन है मजबूत, बी ऑप्शन है ढीली, सी ऑप्शन है अति मजबूत, डी ऑप्शन है कठोर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर होती है तो ढीली होती है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर जो काफी महत्वपूर्ण है कि शेयर बाजार का नियामक संस्था है। यहाँ पे आपको बताना है कि शेयर बाजार का नियामक संस्था कौन है। ए ऑप्शन है सिडबी, बी ऑप्शन है सेबी, सी ऑप्शन है आरबीआई, डी ऑप्शन है स्टॉक एक्सचेंज। तो यहाँ पे आपको बताना है कि शेयर बाजार के नियामक संस्था कौन है, तो सेबी है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि दीर्घकालीन ऋण कौन प्रदान करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है सत्रह नंबर कि दीर्घकालीन ऋण कौन प्रदान करता है। ए ऑप्शन है कृषक महाजन, बी ऑप्शन है प्राथमिक कृषि, सी ऑप्शन है भूमि विकास बैंक, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दीर्घकालीन ऋण कौन प्रदान करता है, तो दीर्घकालीन ऋण भूमि विकास बैंक प्रदान करता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर।
18 नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रीय आय का अनुमान सबसे पहले किसने लगाया? ए ऑप्शन है महात्मा गांधी जी ने, बी ऑप्शन है नेहरू जी ने, सी ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद ने, डी ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि राष्ट्रीय आय का अनुमान सबसे पहले किसने लगाया, तो दादा भाई नौरोजी ने लगाया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 19 नंबर। 19 नंबर प्रश्न है कि वायुमंडल को कितने भागों में बांटा गया है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वायुमंडल को कितने भागों में बांटा गया है। ए ऑप्शन है चार, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है पांच, डी ऑप्शन है छह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वायुमंडल को कितने भागों में बांटा गया है, तो पांच भागों में बांटा गया है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कौन कौन, तो पहला होता है क्षोभ मंडल, दूसरा होता है समताप मंडल, तीसरा होता है मध्य मंडल और यहाँ पे चौथा होता है आयन मंडल और पांचवा होता है बहिर्मंडल। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न था 19 नंबर कि वायुमंडल को कितने भागों में बांटा गया है, तो पांच भागों में बांटा गया, इसे आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 20 नंबर। 20 नंबर प्रश्न है कि ग्रीन हाउस गैस है, इसमें से आपको बताना है कि कौन ग्रीन हाउस गैस है। ए ऑप्शन है ऑक्सीजन, बी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, सी ऑप्शन है हाइड्रोजन, डी ऑप्शन है नाइट्रोजन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ग्रीन हाउस गैस कौन सा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी पाई जाती है, तो 0.03% पाई जाती है, इसे भी आपको याद रखना है। और ऑक्सीजन कितना पाया जाता है, तो लगभग यहाँ पे 21% पाया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 गेस objective प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद न हो तो प्लीज आप लोग उसे लिख के याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो 50 गेस objective प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफी महत्वपूर्ण है और ये 100% लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न 21 नंबर। 21 नंबर प्रश्न है कि वस्तु विनिमय प्रणाली में विनिमय होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि वस्तु विनिमय प्रणाली में किसका विनिमय होता है। ए ऑप्शन है वस्तु से वस्तु का, बी ऑप्शन है मुद्रा से वस्तु का, सी ऑप्शन है वस्तु से मुद्रा का, डी ऑप्शन है मुद्रा से मुद्रा का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वस्तु विनिमय प्रणाली में विनिमय होता है तो किसका होता है, तो वस्तु से वस्तु का विनिमय होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न 22 नंबर। 22 नंबर प्रश्न है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है। ए ऑप्शन है जमीन, बी ऑप्शन है खेतों के कागज, सी ऑप्शन है मुद्रा, डी ऑप्शन है मालगुजारी के रसीद। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है, तो मुद्रा है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता थे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है तेईस नंबर काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता कौन थे, ये आपको बताना है। ए ऑप्शन है सुंदरलाल बहुगुणा, बी ऑप्शन है एम एस स्वामीनाथन, सी ऑप्शन है महात्मा गांधी, डी ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर। तो यहाँ पर आपको बताना है कि चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता थे तो कौन थे, तो ये थे सुंदरलाल बहुगुणा। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि एक रुपए का नोट जारी किया जाता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक रुपए का नोट जारी किया जाता है तो किसके द्वारा जारी किया जाता है। ए ऑप्शन है वित्त मंत्रालय के द्वारा, बी ऑप्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, सी ऑप्शन है बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक रुपए का नोट जारी किया जाता है तो किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो ये वित्त मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और एक रुपए से जो बड़ा नोट होता है, जैसे यहाँ पे दस रुपया का हो गया, बीस रुपया का होगा हो गया, सौ रुपए का हो गया, यानी जो एक रुपए से ज्यादा नोट है यानी बड़ा नोट है वो कौन जारी करता है, तो वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जारी करता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था, तो 1935 में हुआ था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय बार बार पूछता है कि कहाँ है, तो मुंबई में है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पचास गेस objective प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि पारसी धर्म के संस्थापक कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है पच्चीस नंबर कि पारसी धर्म के संस्थापक कौन है। ए ऑप्शन है भगवान बुद्ध, बी ऑप्शन है गुरु नानक, सी ऑप्शन है वैदिक, डी ऑप्शन है जरथुष्ट्र। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पारसी धर्म के संस्थापक कौन है, तो पारसी धर्म के संस्थापक जरथुष्ट्र हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है। ए ऑप्शन है हाथ का पंजा, बी ऑप्शन है कमल, सी ऑप्शन है हाथी, डी ऑप्शन है साइकिल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है, तो हाथ का पंजा छाप है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कमल का फूल किस पार्टी का चुनाव चिन्ह है, तो भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह है, जिसे हम लोग बीजेपी भी बोलते हैं। और यहाँ पे देखिए, और हाथी किसका चुनाव चिन्ह है, तो बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है, हाथी छाप है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छब्बीस सत्ताईस नंबर।
सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि बिहार के किस ज़िले की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? यह भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है पटना का, बी ऑप्शन है गया का, सी ऑप्शन है शिवहर का, डी ऑप्शन है नालंदा का। तो यहाँ पर आपको बताना है कि बिहार के किस ज़िले की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो ये पटना का सबसे अधिक है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और शिवहर का सबसे कम है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है। ए ऑप्शन है वैधानिक, बी ऑप्शन है धार्मिक, सी ऑप्शन है गैर कानूनी, डी ऑप्शन है परंपरागत। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है, तो वैधानिक अधिकार है, जिसे हम लोग संवैधानिक अधिकार बोलते हैं। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि बैंकिंग किस क्षेत्र में आता है? यह भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बैंकिंग किस क्षेत्र में आता है। ए ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र में, बी ऑप्शन है सेवा क्षेत्र में, सी ऑप्शन है दोनों में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बैंकिंग किस क्षेत्र में आता है, तो ये सेवा क्षेत्र में आता है और सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र भी बोला जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि मेटरनिक कौन था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मेटरनिक कौन था। ए ऑप्शन है ऑस्ट्रिया का चांसलर, बी ऑप्शन है प्रसा का चांसलर, सी ऑप्शन है फ्रांस का सम्राट, डी ऑप्शन है रूस का जार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मेटरनिक कौन था, तो मेटरनिक ऑस्ट्रिया का चांसलर था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव किस फसल पे पड़ा? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा। ए ऑप्शन है धान पे, बी ऑप्शन है गेहूँ पे, सी ऑप्शन है मक्का पे, डी ऑप्शन है बाजरा पे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा, तो गेहूँ पर पड़ा, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 गेस objective प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम किस देश पे गिराया गया? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम किस देश पे गिराया गया। ए ऑप्शन है जापान पे, बी ऑप्शन है रूस पे, सी ऑप्शन है चीन पे, डी ऑप्शन है अमेरिका पे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम किस देश पर गिराया गया, तो ये जापान पर गिराया गया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए जापान देश पे किसने परमाणु बम गिराया था, तो अमेरिका ने गिराया था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर।
तैंतीस नंबर प्रश्न है कि कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ होती है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ होती है। ए ऑप्शन है पर्वतीय मिट्टी, बी ऑप्शन है मरुस्थलीय मिट्टी, सी ऑप्शन है काली मिट्टी, डी ऑप्शन है जलोढ़ मिट्टी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ होती है, तो जलोढ़ मिट्टी सबसे अधिक उपजाऊ होती है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भारत में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है, तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि रेड डाटा बुक क्या है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रेड डाटा बुक क्या है। ए ऑप्शन है विलुप्त हो रहे प्रजातियों की सूची, बी ऑप्शन है भारत के वनों की सूची, सी ऑप्शन है भारत के सभी पशुओं की सूची, डी ऑप्शन है भारत के सभी पक्षियों की सूची। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रेड डाटा बुक क्या है, तो विलुप्त हो रहे प्रजातियों की सूची है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है। ए ऑप्शन है प्रथम, बी ऑप्शन है द्वितीय, सी ऑप्शन है तृतीय, डी ऑप्शन है चौथा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है, तो दूसरा स्थान है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और किस देश में सबसे अधिक लोग रहते हैं, तो चीन में सबसे अधिक लोग रहते हैं, तो चीन एक नंबर पे है, यानी प्रथम स्थान पे है। और उसके बाद किस देश में सबसे अधिक लोग रहते हैं, तो अपना देश भारत में रहते हैं। और 2030 तक ये आंकड़ा बदल जाएगा और हो जाएगा सबसे अधिक यहाँ पे लोग किस देश में रहेंगे, तो भारत में रहेंगे। भारत क्या करेगा कि चीन को भी पीछा कर देगा जनसंख्या के मामले में, तो भारत क्या हो जाएगा, आगे निकल जाएगा और चीन क्या हो जाएगा, पीछे रह जाएगा। लेकिन अभी क्या है, जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है, तो दूसरा है, और एक नंबर पे कौन है, चीन है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि गोंडवाना की चट्टानों में किस खनिज का भंडार मिलता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गोंडवाना की चट्टानों में किस खनिज का भंडार मिलता है। ए ऑप्शन है पेट्रोलियम का, बी ऑप्शन है कोयला का, सी ऑप्शन है प्राकृतिक गैस का, डी ऑप्शन है सौर ऊर्जा का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गोंडवाना की चट्टानों में किस खनिज का भंडार मिलता है, तो कोयला का मिलता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि कोयला कितने प्रकार के होते हैं, तो कोयला चार प्रकार के होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि कृषि कार्य में शामिल है। यहाँ पे आपको बताना है कि कृषि कार्य में क्या शामिल है। ए ऑप्शन है भूमि को जोतना, बी ऑप्शन है पशुओं को पालना, सी ऑप्शन है मछली पालना, डी ऑप्शन है सभी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कृषि कार्य में शामिल है तो भूमि को जोतना ये भी शामिल है, और पशुओं को पालना ये भी कृषि में आता है, और मछली का पालना जिसे हम लोग मत्स्य पालन कहते हैं तो ये भी कृषि में आता है। यानी यहाँ पे ये सभी क्या आते हैं, कृषि क्षेत्र में आते हैं या कृषि कार्य में आते हैं। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि सुंदरवन कहाँ है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सुंदरवन कहाँ है। ए ऑप्शन है गुजरात में, बी ऑप्शन है पश्चिम बंगाल में, सी ऑप्शन है छत्तीसगढ़ में, डी ऑप्शन है महाराष्ट्र में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन कहाँ है, तो सुंदरवन पश्चिम बंगाल में है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछता है कि गिरवन कहाँ है, तो गिरवन गुजरात में है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि जमशेद जी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना कब की है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है अठारह सौ चौवन में, बी ऑप्शन है 1907 में, सी ऑप्शन है 1915 में, डी ऑप्शन है 1923 में। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जमशेद जी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना कब किए थे, तो 1907 में किए थे, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था। ए ऑप्शन है बिहार में, बी ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, सी ऑप्शन है राजस्थान में, डी ऑप्शन है गुजरात में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था, तो गुजरात में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 गेस objective प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और ये जो इस सीरीज में हम क्या करा रहे हैं, 500 गेस objective प्रश्न करा रहे हैं, तो ये पार्ट वाइज आपको मिलता रहेगा। और ये है Part 3. अगर पार्ट 1 और पार्ट 2 आप नहीं देखे हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से देख लीजिएगा। अगर जो भी बच्चा इस 500 गेस objective प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ लेगा, याद कर लेगा, उसे 2021 बोर्ड एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। अगर यहाँ पे देखिए 80 प्रश्न है और इसमें से 40 आपको बनाना है सामाजिक विज्ञान में, तो 40 के 40 वो बिल्कुल एकदम सही से टिक करके आएगा, ये हमारा गारंटी है। इसीलिए आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। और यहाँ पे देखिए जो भी प्रश्न आपको इसमें से याद नहीं है तो प्लीज आप लोग उसे लिखते चलिए या स्क्रीनशॉट लेते चलिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में मसाला सबसे अधिक होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है केरल में, बी ऑप्शन है झारखंड में, सी ऑप्शन है यहाँ पे केसर में, डी ऑप्शन है असम में। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे दूसरा यहाँ पे केसर लिखा गया, ये ऑप्शन छोड़ दीजिए। यहाँ पे देखिए भारत के किस राज्य में, यहाँ पे राज्य पूछा है, यहाँ पे देखिए भारत के किस राज्य में मसाला सबसे अधिक होता है, तो भारत के किस राज्य में मसाला सबसे अधिक होता है, तो केरल में सबसे मसाला अधिक होता है, ये आपको याद रखना है। और काजू सबसे अधिक कहाँ होता है, तो केरल में ही होता है। और नारियल सबसे अधिक कहाँ होता है, तो केरल में होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। और यहाँ पे आया है एक बात केसर, तो केसर सबसे अधिक कहां पे होता है, केसर बहुत ही महंगा होता है। और केसर किस राज्य में सबसे अधिक होता है, तो जम्मू कश्मीर में सबसे अधिक होता है। एकमात्र जगह वही है जम्मू कश्मीर जहां पे केसर होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है, जम्मू कश्मीर में ही केसर होता है और केसर सबसे महंगा चीज है यहाँ पे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर, बयालीस नंबर प्रश्न है कि सीएफसी है, यहाँ पे आपको बताना है कि सीएफसी क्या है। ए ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, बी ऑप्शन है क्लोरीन कार्बन, डी ऑप्शन है कार्बन क्लोरोफ्लोरो, डी ऑप्शन है क्लोरीन फ्लोरीन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सीएफसी क्या है, तो सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इसे आपको याद रखना है। और सीएफसी कहां से निकलता है, तो ये निकलता है फ्रिज से, तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। और जो सीएफसी गैस है ये ओजोन परत को छिद्र करता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तिरालीस नंबर, तिरालीस नंबर प्रश्न है कि चिपको आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुआ था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि चिपको आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुआ था। ए ऑप्शन है बिहार से, बी ऑप्शन है मध्य प्रदेश से, सी ऑप्शन है उत्तराखंड से, डी ऑप्शन है महाराष्ट्र से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चिपको आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुआ था, तो उत्तराखंड से हुआ था, तो इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर, चौवालीस नंबर प्रश्न है कि इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन था। यहाँ पे आपको बताना है कि वो कौन सा देश था जो इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध था। ए ऑप्शन है इंग्लैंड, बी ऑप्शन है रूस, सी ऑप्शन है ऑस्ट्रिया, डी ऑप्शन है प्रासा। तो कौन विरुद्ध था, तो ऑस्ट्रिया विरुद्ध था, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर, पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि किस खनिज में भारत सुसंपन्न है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस खनिज में भारत सुसंपन्न है। ए ऑप्शन है तांबा, बी ऑप्शन है सोना, सी ऑप्शन है लोहा, डी ऑप्शन है चांदी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस खनिज में भारत सुसंपन्न है। तो यहाँ पे देखिए लोहा में, जो लोहा का खनिज होता है इसमें भारत सुसंपन्न है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पचास गेस objective प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर, छियालीस नंबर प्रश्न है कि जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होती है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होती है। ए ऑप्शन है ग्राम में, बी ऑप्शन है कस्बा में, सी ऑप्शन है नगर में, डी ऑप्शन है महानगर में। तो जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? तो महानगर में होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि भूकंप किस प्रकार की आपदा है। यहाँ पे आपको बताना है कि भूकंप किस प्रकार की आपदा है। ए ऑप्शन है वायुमंडलीय आपदा, बी ऑप्शन है जलीय आपदा, सी ऑप्शन है प्राकृतिक आपदा, डी ऑप्शन है महामारी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भूकंप किस प्रकार की आपदा है, तो ये प्राकृतिक आपदा है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि सूर्य और तारों में क्या होता है। ए ऑप्शन है नाभिकीय संलयन, बी ऑप्शन है नाभिकीय विखंडन, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है भौतिक परिवर्तन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सूर्य और तारों में क्या होता है, तो नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया होता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ई ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है उनचास नंबर कि नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है। ए ऑप्शन है लोहे का छड़ का, बी ऑप्शन है स्टील का छड़, सी ऑप्शन है कैडमियम का छड़, डी ऑप्शन है एल्यूमिनियम का छड़। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है, तो किसका प्रयोग करते हैं हम लोग, तो कैडमियम का छड़ का यहाँ पे हम लोग प्रयोग करते हैं। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि वाष्प चलित रेल इंजन का आविष्कार किया था। यहाँ पे आपको बताना है कि वाष्प चलित रेल इंजन का आविष्कार किसने किया था। ए ऑप्शन है अब्राहम डर्बी, बी ऑप्शन है जेम्स वाट, सी ऑप्शन है जॉर्ज स्टीफेंस, डी ऑप्शन है रॉबर्ट फुलटन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वाष्प चलित रेल इंजन का आविष्कार किसने किया था, तो जेम्स वाट ने किया था, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये थे 50 गेस objective प्रश्न जो बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफी महत्वपूर्ण थे। तो अगर आप लेट से जुड़े हैं तो प्लीज आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 50 गेस objective प्रश्न थे और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है तो प्लीज आप लोग उसे जरूर आप लोग याद कर लीजिएगा। और कॉमेंट बॉक्स में अगर आप पार्ट वन और पार्ट टू इसका नहीं देखे हैं तो प्लीज आप लोग देख लीजिएगा। हम इसका पार्ट यहाँ पे Part 3 आज करवा चुके हैं, यानी हम डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पे करवा चुके हैं और इसका साढ़े तीन सौ क्वेश्चन करवाना है, तो इसे भी आप लोग देख लीजिएगा। अगर आप टोटल 500 क्वेश्चन देख लेते हैं तो एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। और आपके लिए है यहाँ पे एक होमवर्क प्रश्न जो काफी अच्छा है। यहाँ पे देखिए होमवर्क प्रश्न है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका क्या करने गए थे। यहाँ पे आपको बताना है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका क्या करने गए थे? ए ऑप्शन है डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए, बी ऑप्शन है वकालत की पढ़ाई करने के लिए, सी ऑप्शन है इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के लिए, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें क्या कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। अब मिलते हैं सुबह साढ़े पांच बजे वाली टेस्ट वाली वीडियो में, तो टेस्ट में भी आप लोग जरूर जुड़िए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। टेक केयर एंड बाय।